साथियों, उच्च पद प्रभार से संबंधित एक लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रही है। विभाग की नादानी से काउंसलिंग के बाद दस हजार शिक्षकों के पदस्थापना आदेश रोके। देखते हैं क्या है फुल अपडेट। इसी तरह की शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। शिक्षकों ने कहा कि आचार संहिता के पहले विभाग ने करवा ली थी काउंसलिंग। स्कूल शिक्षा विभाग ने प्रदेश के करीब दस हजार शिक्षकों के साथ घोर अन्याय कर दिया है। आचार संहिता के पहले इन शिक्षकों की काउंसलिंग तो करवा ली गई थी, लेकिन उच्च पद प्रभार संबंधी उनके आदेश जारी नहीं किए गए। अब यह शिक्षक एक प्रकार से निराशा का घूंट पीकर घर बैठे हुए हैं। अधिकारियों ने जानबूझकर रोक दिए आदेश। मध्य प्रदेश शिक्षक संघ के प्रदेश महामंत्री छत्रवीर सिंह राठौर का कहना है कि अधिकारियों ने जानबूझकर शिक्षकों के साथ अन्याय किया है। उनका कहना है कि यूडीटी उच्च माध्यमिक शिक्षकों की काउंसलिंग आचार संहिता से पहले करवा ली गई थी, सिर्फ उनके लिए नई जगह ज्वाइनिंग के आदेश जारी होने थे। पूरी सोची समझी साजिश के तहत पदस्थापना के आदेश नहीं किए गए। राठौर का कहना है कि विभाग को मानवीय आधार पर यह काम करना चाहिए था। राठौर का कहना है उच्च पद प्रभार संबंधी काउंसलिंग में इन दोनों ही श्रेणियों के एक हजार दस हजार शिक्षक शामिल हुए थे। उन्होंने बताया कि काउंसलिंग के बाद अधिकारियों से आग्रह भी किया गया था कि तत्काल आदेश जारी किए जाएं। अधिकारियों को बताया गया था कभी भी आचार संहिता लग सकती है, उसके बाद भी कोई ध्यान नहीं दिया गया। तो यह थी उच्च पद प्रभार के आदेशों से संबंधित लेटेस्ट अपडेट। अभी तक शिक्षकों के आदेश जारी नहीं किए गए हैं। इसमें सारी गलती विभाग की है कि उन्होंने आदेश जारी नहीं किए। तुरंत आदेश जारी हो जाते तो शिक्षकों को यह निराशा हाथ नहीं लगती। इसी तरह की शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। धन्यवाद दोस्तों।